Hey everyone, welcome to study IAS और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर अमन शर्मा। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने अपना वैक्सीनेशन करवा लिया होगा और अगर नहीं करवाया है तो अपने आप को रजिस्टर करके अपना स्लॉट ले लिया होगा, क्योंकि अगर हमें इस कोरोना वायरस की लड़ाई में विजेता के रूप में निकलना है, अगर हमें इस सेकेंड वेव को पूरी तरीके से परास्त करना है, तो एक हथियार जो हमारे पास है वो है हमारी वैक्सीनेशन। तो वो सही समय से ज़रूर करा लेना। एक बड़ा सवाल है कि ये Covaxin, Covishield और SPUTNIK V, जिन तीनों को हमारे देश में अभी इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया गया है, तो इन तीनों में से कौन सी बेहतर है और इन तीनों के बीच में डिफरेंस क्या है? आज हम लोग इस सवाल को सॉल्व आउट करने की कोशिश करेंगे। नाउ दोस्तों, एक चीज़ समझो कि जब भी हमारे देश के बॉर्डर पे जब फॉरेन आर्मी अटैक करती है तो उस समय पर हमार, हम, हमारे जो देश के सिपाही हैं वो कैसे आइडेंटिफाई करते हैं कि ये सिपाही वो सिपाही नहीं है जो कि हमारे देश का सिपाही है, उसके क्लोथ्स से, है ना, उसके कपड़ों से। तो उससे हम पता लगाते हैं कि नहीं भाई, ये कोई फॉरेन एजेंट है। सिमिलरली दोस्तों, हमारा शरीर भी होता है। हमारा शरीर भी जब बाहर से कोई पैथोजन हमारी बॉडी के अंदर अटैक करता है, कोई माइक्रोब हमारी बॉडी के ऊपर अटैक करता है जो कि हमारे लिए एक हार्मफुल माइक्रोब है, उस समय पर हमारी बॉडी डिटेक्ट कर लेती है कि ये हमारी बॉडी का पार्ट नहीं है, ये हमारी बॉडी से कोई भी रिलेटेड नहीं है, ये हमारे लिए हार्मफुल है, और हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम उसके खिलाफ एक एक्शन लेना चालू कर देता है। Immunity के लिए हमारे वाइट ब्लड सेल्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं और वाइट ब्लड सेल के अंदर भी काफ़ी सारे अलग-अलग टाइप के लिम्फोसाइट्स होते हैं, जैसे बी सेल लिम्फोसाइट और टी सेल लिम्फोसाइट्स। जनरली आप ये समझो कि जो टी सेल लिम्फोसाइट्स हैं वो डिटेक्ट कर लेते हैं कि ये हमारी बॉडी के जो अंदर जो इंपॉर्टेंट जो माइक्रोब्स ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं ये उसका पार्ट नहीं है, ये फॉरेन पैथोजन है, तो उसको डिटेक्ट कर लेते हैं। तो इसलिए मैं उन्हें बोलता हूँ कि they are spy sales. और जो बी सेल लिम्फोसाइट्स हैं वो उसके खिलाफ यहाँ पर एक्शन करना और एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करना चालू कर देते हैं। अब एक बड़ा सवाल यहाँ पर बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि सर एंटीबॉडीज़ क्या है? Antibodies are a kind of a protein, एक तरीके के प्रोटीन हैं जो कि न्यूट्रलाइज कर देते हैं फॉरेन पैथोजन को। वो फॉरेन पैथोजन कोई भी हो सकता है, वायरस हो सकता है, प्रोटोजोआ हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, फंजाई हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जिसको आप लोग एंटीजन के नाम से जानते हो। तो जो भी बॉडी के अंदर एंटर करेगा फॉरेन, उसको बोलते हैं एंटीजन। और बॉडी उसके खिलाफ क्या बनाती है? बॉडी उसके खिलाफ बनाती है हमारी एंटीबॉडीज।
ठीक है, अब हमारी बॉडी की जो immunity होती है ना, वो हम लोग दो पार्ट से डिवाइड कर सकते हैं। मेरे पीछे आप लोग चार्ट भी देख पा रहे हो, एक्टिव immunity और पैसिव immunity. एक्टिव मतलब जो immunity है वो हमारी बॉडी खुद से बना रही है। अब खुद से दो तरीके से बन सकती हैं। पहला, वो वायरस, वो प्रोटोजोआ, वो फंजाई, वो बैक्टीरिया हमारी बॉडी के ऊपर directly with the help of air, person to person transmission, water, blood transfusion, किसी भी तरीके से हमारी बॉडी के ऊपर अटैक कर रहा है। मतलब हम लोग डायरेक्टली उसके इम्पैक्ट पे आए हैं, तो हमारी बॉडी उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़ बना देती है। तो वो कौन सी होती है? हमारी एक्टिव immunity, जो कि नेचुरली डेवलप हो रही है। नेचुरली डेवलप हो रही है, बॉडी नेचुरली प्रोड्यूस कर रही है, क्योंकि वो नेचुरली एंटर कर रहा है। अब एक्टिव immunity में एक और तरीके से होती है, इसको आर्टिफिशियल। वो कैसा होता है? जब आप वैक्सीनेशन लेने जाते हो, अपने आप को वैक्सीनेट कराते हो, तो आपकी बॉडी के अंदर डेड या लाइव एटेन्यूएटेड वायरस को डाला जाता है। ठीक है, या किसी किसी पे यहाँ पर डेड बैक्टीरिया या डेड डेड चीज़ों को डाला जाता है, या एमआरएनए के अंदर कोडिंग करके डाला जाता है। तो वो कोड करके आपकी बॉडी के अंदर डाला गया है आर्टिफिशियली, पर आपकी बॉडी को तो नहीं पता है कि वो आर्टिफिशियली डाला है। आपकी बॉडी तो उसके हिसाब से वैसे ही रिएक्ट करेगी जैसे वो नेचुरली आया। तो उस समय पर जो हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ बना रही है, तो इस तरीके की immunity को हम लोग बोलते हैं एक्टिव आर्टिफिशियल immunity, क्योंकि वो जो फॉरेन पैथोजन है उसने नेचुरली अटैक नहीं किया है, हम लोगों ने उसे आर्टिफिशियली बॉडी के अंदर डाला है। तो करेंटली जो हम लोग यहाँ पर वैक्सीनेशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं वो एक्टिव immunity का पार्ट है, जो कि आर्टिफिशियल एक्टिव immunity है। पैसिव immunity जो हम लोग कहीं बाहर से एंटीबॉडी ले रहे हैं, जैसे नेचुरली भी लेते हैं, जैसे मान लो हम लोग बोलते हैं ना छोटे बच्चों को अपने शुरुआती छः महीने के अंदर मदर के ब्रेस्ट मिल्क के ऊपर डिपेंडेंट रहना चाहिए, वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेबी इतनी सारी एंटीबॉडीज़ नहीं बना पाता है, पर मदर बॉडी ने बहुत सारी चीज़ें हैंडल करी हैं, तो जो मदर्स मिल्क होता है उसके अंदर काफ़ी सारी एंटीबॉडीज़ भी मदर बॉडी से या फिर बेबी बॉडी में चली जाती है। आर्टिफिशियल एंटीबॉडीज़, जैसे किसी व्यक्ति की जो अच्छी एंटीबॉडीज़ हैं उसको किसी और व्यक्ति के अंदर डालना, जिस तरीके का इस्तेमाल हम लोग आजकल कन्वलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी के अंदर कर रहे हैं, है ना। जो व्यक्ति ठीक हो गया है उसके प्लाज्मा को लेकर, उसकी एंटीबॉडीज़ को लेकर उस व्यक्ति के अंदर डालना जिसकी बॉडी इतनी ज़्यादा श्रम वाली नहीं है कि वो बेहतरीन एंटीबॉडी डेवलप कर पाए, तो आर्टिफिशियल एंटीबॉडीज़ डाली जा रही हैं। तो वो क्या है? वो आर्टिफिशियल पैसिव immunity है। नेचुरल पैसिव immunity भी होती है जो कि मदर चाइल्ड रिलेशन होता है। अब हम लोग immunity के बारे में समझ गए, अब हम लोग समझेंगे कि तीनों वैक्सीन में अंतर क्या है। सबसे पहले covaxin के बारे में समझेंगे। covaxin हमारे देश की बनाई हुई वैक्सीन है। भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड जो कि हैदराबाद बेस्ड है, उसने इसको बनाया है आईसीएमआर और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के साथ मिलके। अब देखो गाइस, कोई भी वैक्सीन है वो काम क्या करेगी? वो यही काम करेगी कि हमारी बॉडी के अंदर वो वायरस का एक ऐसा पोर्शन छोड़ देगी जिससे हमारी बॉडी ट्रिगर हो जाए और वो एंटीबॉडीज जनरेट कर सके। Covaxin, Covishield, SPUTNIK V या फाइजर वाली कोई सी भी आप वैक्सीन देखो, सब काम वही करेंगी, पर टेक्नोलॉजीज अलग-अलग हो जाती हैं कि किस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। जो Covaxin है, it is developed with whole virion inactivated vero cell derived technology. इसको हम लोग वेरोसेल प्लेटफॉर्म डिराइव्ड टेक्नोलॉजी भी कहते हैं। इसके अंदर डेड वायरस का इस्तेमाल किया गया है। इसके अंदर हम लोगों ने डेड वायरस का इस्तेमाल किया गया। ये किसी व्यक्ति को इन्फेक्ट नहीं कर सकता because it is a dead virus. पर उस डेड वायरस में कैपेबिलिटी है कि हमारी बॉडी उसको डिटेक्ट करके और हमारी बॉडी उसके खिलाफ डिफेंस मैकेनिज्म क्रिएट कर सकती है, उसके खिलाफ एंटीबॉडीज जनरेट कर सकती है। सिंपल। तो ये काम किया है Covaxin के अंदर। ना सेकंड वैक्सीन जो कि सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है, 80 से ज़्यादा देशों में भी है, Covishield. हमारे देश में भी सबसे ज़्यादा लोगों को Covishield लगाई गई है। Covishield ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका ने मिलकर बनाई है। ठीक है, technology has been developed by Oxford and AstraZeneca, पर उसकी India में मैन्युफैक्चरिंग और पूरी दुनिया के लिए मैन्युफैक्चरिंग एस आई आई कर रहा है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India कर रहा है। ये वायरल वेक्टर प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है। Now what is a vector platform? देखो भाई, आप अपने घर से आपको जाना हो घूमने कहीं पर भी, मान लो आपको घूमने शिमला जाना है, तो आपको कोई ना कोई सहारा लेना पड़ेगा, ट्रेन लेना पड़ेगा, आपको बाइक से जा सकते हो, आप लोग कार से जा सकते हो। तो जब आप इन त-, इस तरीके के व्हीकल्स का इस्तेमाल करते हो उसको बोलते हैं वेक्टर। तो यहाँ पर किसी चीज़ को पहुँचाने के लिए जो व्हीकल का इस्तेमाल होता है उसको बोलते हैं वेक्टर। तो एक वेक्टर प्लेटफॉर्म बेस्ड टेक्नोलॉजी है, वायरल वेक्टर प्लेटफॉर्म टेक्नोलॉजी, जो कि बिल्कुल डिफरेंट है जो कि Covaxin ने इस्त-, इस्तेमाल करी। Covaxin ने तो सीधा डेड वायरस का यहाँ पर इस्तेमाल किया। इसके अंदर क्या किया गया है गाइस, चिंपैंजी के अंदर एक वायरस कॉज होता है जिसको बोलते हैं adeno virus, C H A D O X one. उसको इस तरीके से मॉडिफाई किया गया है कि वो एक वेक्टर के रूप में काम कर सके, एक, एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट के रूप में, एक ऐसे व्हीकल के रूप में काम कर सके जिसके ऊपर हम लोग कोविड नाइन्टीन का स्पाइक प्रोटीन को बिठा दें। कोविड नाइन्टीन के स्पाइक प्रोटीन को उसके ऊपर हम लोगों ने बिठा दिया और फिर उसको बॉडी के अंदर डाल दिया। तो क्या होगा, वो जो चिंपैंजी का एडेनो वायरस है वो वेक्टर है, वो उसको सेल के अंदर पहुंचा देगा और जो कोविड नाइन्टीन का जो स्पाइक प्रोटीन है, जिस स्पाइक प्रोटीन को आपस में बांधने के लिए हमारी बॉडी एंटीबॉडीज रिलीज करेगी, वो वाली एंटीबॉडीज बॉडी के अंदर रिलीज हो जाए और हमारी बॉडी ट्रेन हो जाए।
ठीक है, तो ये एक तरीका है जो कि Covishield ने इस्तेमाल किया है। नाउ गाइस, Covishield और SPUTNIK V लगभग सेम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती हैं, ठीक है, पर दोनों में एक बहुत छोटा सा डिफरेंस है। Covishield के अंदर जो एडिनोवायरस इस्तेमाल किया गया है वो चिंपैंजी वाला वेरिएंट इस्तेमाल किया गया है, but when you talk about SPUTNIK V, जिसको रशिया के गैमालिया रिसर्च इंस्टीट्यूट ने बनाया है, डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी हमारे देश के अंदर उसको यहाँ पर, अ, बिल्ट अप कर रही है। वो क्या कर रही है, वो दो डोज की वैक्सीन है जिसके अंदर एडिनोवायरस वेक्टर का जो ह्यूमन वर्, जो ह्यूमन के अंदर जो उसने एक बड़ा म्यूटेंट क्रिएट किया है, उसके दो वेक्टर्स का इस्तेमाल कर रही है, आर ए डी फाइव और R A D two six का, ठीक है, जो कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कॉज करते हैं। यहाँ पर भी इन दोनों को एज अ वेक्टर ही यूज़ किया गया है, एज अ व्हीकल भी यूज़ किया गया है, और इनके ऊपर इनएक्टिवेटेड वायरस, जो इनएक्टिवेटेड वेक्टर है, इनके ऊपर एस जीन, जो एस जीन है जिसको हम लोग बोलते हैं ग्लाइकोप्रोटीन, तो उस ग्लाइकोप्रोटीन को उसके ऊपर बिठा के बॉडी के अंदर पहुंचाया गया है। वेरी सिंपल, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ये SPUTNIK V को लेकर थी। अब इन तीनों की टेक्नोलॉजी अलग-अलग है। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कौन सी लगवाएं कौन सी है। देखो भाई, डंकीज पैराडॉक्स में मत फंसो। डंकीज पैराडॉक्स ये है कि डंकी के एक तरफ घास रख दी जाए, एक तरफ पानी रख दिया जाए, वो कंफ्यूज हो जाता है, मैं क्या खाऊं क्या पीऊं। पता लगता है कुछ देर बाद पानी भी बहुत ज़्यादा गर्म हो गया और जो घास थी वो सूख गई, कुछ भी नहीं मिलता। अब देखो सबको वैक्सीन लगनी है, पर बेहतरीन ये है कि आप जल्द से जल्द लगवा लें, ठीक है। दोनों डोजेस लेना इम्पॉर्टेंट है। दोनों डोज, जो पहली डोज जिस वैक्सीन के लिए है, उस दूसरी डोज भी उसी वैक्सीन की ही लेनी है आप लोगों को। एफिकेसी के चक्कर में मत पड़ो कि कौन सी किसकी एफिकेसी है, क्योंकि दोनों का डेटा अलग-अलग लोगों पे है, अलग-अलग देशों का है। तो डेटा अच्छी वैक्सीन्स हैं, सारी ही अच्छी वैक्सीन्स हैं, ठीक है। बस आप लोग जाओ अपने वैक्सीनेशन लो। अगर आपको कोई कोमॉर्बिडिटी है तो आप लोग डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो, पर वैक्सीन लेना ना भूलें, वो आप लोगों के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। I hope that the difference is clear to you all. थोड़ा सा टेक्नोलॉजी में आपको डिफरेंस समझ में आ गया होगा, जो कि एक बेसिक डिफरेंस आप लोगों को पता होना चाहिए। अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग डाल के मुझे बता सकते हो। Thank you and India will definitely fight the second wave, और हम लोग जल्द ही इस कोरोना वायरस को हरा देंगे। And salute to all the COVID warriors. Bye bye.